हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आप लोगों के साथ राजस्थानी कुजीन की एक बहुत ही फेमस सब्ज़ी Gatte ki Sabzi शेयर करने वाली हूँ। ये सब्ज़ी सिर्फ राजस्थान में ही नहीं, बहुत जगह पसंद की जाती है और हम सभी इसे अक्सर बनाते हैं। और अगर हमारे पास सब्जियां अवेलेबल ना हो या हम चूज़ नहीं कर पा रहे हों तो एक बहुत ही अच्छा ऑप्शन है। तो आइए रेसिपी शुरू करते हैं। यहाँ हमने वन एंड हाफ कप बेसन लिया है। इसमें थोड़ी सी कसूरी मेथी को क्रश करके वन फोर्थ टी स्पून हींग, हाफ टी स्पून हल्दी पाउडर, वन फोर्थ टी स्पून जीरा, हाफ टी स्पून लाल मिर्च पाउडर, वन फोर्थ टी स्पून अजवाइन जिसे थोड़ा क्रश कर लिया है, वन फोर्थ टी स्पून बेकिंग सोडा और नमक टेस्ट के अकॉर्डिंग डालकर इन सभी को सूखा ही मिला लेंगे। अब मैं इसमें टू टेबल स्पून ऑयल डालूंगी और लगभग चार से पाँच टीस्पून दही डाल लेंगे और इसे अच्छी तरह से मिला लेंगे। अब इसमें हम पानी डालेंगे, लेकिन पानी हम बिल्कुल ध्यान से डालेंगे। इसे हम चम्मच से एक एक चम्मच कर करके पानी ऐड करेंगे और इस और इसे अच्छे तरीके से हम गूंथते जाएंगे। आप ध्यान रखें, इसमें पानी हम चम्मच से ही डालेंगे और बहुत कम पानी का इस्तेमाल करेंगे। अब आप देख रहे होंगे ये अच्छी तरह से गूंथने लगी है। जब ये अच्छी तरह से आपस में बंधने लगे तो हम इसमें थोड़ी सी ऑयल डालकर इसे और अच्छे तरीके से गूंथ लेंगे और इसे सॉफ्ट आटा तैयार करेंगे। अब ये बिल्कुल अच्छी तरह से गूंथ गई है और सॉफ्ट भी हो गई है। अब हम इसे रेस्ट करने के लिए लगभग दस से पंद्रह मिनट के लिए छोड़ देंगे। रेस्ट करने के बाद अब हम बेसन को थोड़ा मसल लेंगे और अब मैं इसके तीन पार्ट कर लूँगी। और जिस बेस पे हम बेसन का रोल बनाएंगे उस पे हम थोड़ा सा ऑयल लगा लेंगे और इसके एक पीस को लेकर हम रोल करते हुए सिलेंड्रिकल शेप में इसे बनाकर तैयार कर लेंगे। कुछ इस तरीके से हम इसका शेप बना लेंगे। ऐसे बिल्कुल चिकना करके बनाएं, इसमें कोई भी दरार ना हो। इस तरीके से हम सारी बेसन का शेप बनाकर रेडी कर लेंगे। अब मैंने एक पैन ले लिया है और इसमें लगभग वन लीटर पानी डाल रही हूँ और इसमें वन टेबल स्पून ऑयल डाल लेंगे और इसे ढककर अच्छी तरह से बॉईल होने देंगे। इस पानी को हमें बहुत ही अच्छी तरीके से बॉईल होने देना है। ये पानी अच्छे तरीके से बॉईल हो गई है। अब हम इसमें हमने जो गट्टे बनाकर तैयार किए हैं इसे हम डाल देंगे और इसे ढककर बॉईल होने देंगे। इसे हम बीच-बीच में थोड़ा टर्न कर देंगे और इसे ढककर अच्छे तरीके से बॉईल होने देंगे। इसे बॉईल होने में लगभग सात से आठ मिनट लग जाएंगे।
जब आप इसके ऊपर छोटे-छोटे से इस तरह के बबल्स देखें तो आप समझ सकते हैं कि अब आपके गट्टे अच्छे तरीके से बॉयल हो चुके हैं और ये बिल्कुल पानी के ऊपर फ्लॉट करने लगेंगे। तो हमारा गट्टा अच्छे तरीके से बॉयल हो चुका है। तो मैं इसे निकाल ले रही हूँ और इसे ठंडा होने दूँगी। अभी ठंडी हो चुकी है। आइए अब हम इसके पीसेस बना लें। पीसेस में कट करने के लिए आप अपने नाइफ को भी थोड़ी सी ऑयल लगाकर ग्रीस कर लें और इसे लगभग हाफ इंच की मोटाई में हम इसे कट कर लेंगे। आप देख सकते हैं हमारे गट्टे कितने सॉफ्ट बने हैं। आइए अब इसे फ्राई कर लेते हैं। अब मैंने यहाँ एक पैन गरम कर लिया है और उसमें ऑयल ले लिया है और इसके पीसेस के गट्टे के पीसेस को हम उसमें डाल लेंगे और इसे हल्का पिंक होने तक हम इसे फ्राई करेंगे। इसे आप दोनों तरफ से टर्न करते हुए बिल्कुल लाइट पिंक कलर में आप इसे फ्राई कर लें। अब गट्टे फ्राई हो चुके हैं। आइए इसे एक टिश्यू पेपर पे निकाल लेते हैं। हम सारे गट्टों को इसी तरीके से फ्राई कर कर रेडी कर लेंगे। मैं आपको एक गट्टे को तोड़कर दिखाती हूँ कि कितनी सॉफ्ट बनी है और ऊपर से एक अच्छी सी क्रंच भी होती है। वापस से हम पैन को गरम करेंगे और इसमें लगभग दो से तीन टेबल स्पून ऑयल लेकर गरम करेंगे। ऑयल को अच्छी तरीके से गर्म होने देंगे और उसमें वन टीस्पून जीरा डालकर उसे भून लेंगे। जब जीरा अच्छी तरीके से भून जाए तो फिर यहाँ पे मैंने दो प्याज लिया है जिसे लंबाई में स्लाइस किया है, इसे डालकर हम भूनेंगे। जब प्याज थोड़ी सी भून जाए तो हम इसमें दो सूखी लाल मिर्च डाल देंगे। अब प्याज को हम हल्का सा पिंक होने तक भूनेंगे। यहाँ मैंने एक पेस्ट तैयार किया है जिसमें दो टमाटर, चार से पाँच लहसुन और एक छोटी सी अदरक का टुकड़ा डाला है और इसे डालकर एक पेस्ट बना लिया है। इसे मैं इसमें डाल ले रही हूँ और इसे हम अच्छे तरीके से भून लेंगे। अब मैं इसमें वन फोर्थ टी स्पून हल्दी पाउडर, हाफ टी स्पून कश्मीरी लाल मिर्च, वन टीस्पून धनिया पाउडर, वन पिंच हींग, इन सबको डालकर अच्छी तरह से मिला लूँगी। और अब मैं इसमें हाफ टी स्पून गरम मसाला भी डाल रही हूँ और इसे अच्छी तरह से मिलाकर लीड लगाकर हम इसे पकने देंगे।
हम इसे बिल्कुल धीमी आंच पे पकाएंगे ताकि हमारे मसाले अच्छे तरीके से भून जाएं और मसाले जो हैं वो ऑयल छोड़ने लगे। अब मैंने यहाँ पे एक छोटी कटोरी दही ली है जिसे अच्छे तरीके से फेंट लिया है और इसे अब मैं इसे ग्रेवी में ऐड कर रही हूँ। ग्रेवी में ऐड करने के बाद इसे हम लगातार चलाते रहेंगे और फ्लेम बिल्कुल स्लो रखेंगे। आप इसे लगातार चलाते हुए ही पकाएं, नहीं तो दही जो है वो फट जाएगी और ग्रेवी का टेक्सचर बिल्कुल ही ख़राब हो जाएगा। तो इसे मैं लगातार चलाते हुए थोड़ी देर पका लूँगी और अब मैं इसमें पानी ऐड करूँगी। जब मैं गट्टे को बॉईल कर रही थी उसका जो पानी बचा था उसे मैंने स्टोर कर लिया था, मैं उसी पानी को ऐड कर रही हूँ। आप चाहें तो नॉर्मल वाटर भी ऐड कर सकते हैं। लीड लगाकर एक बॉयल आने दूँगी। अब आप देख रहे हैं अच्छी तरीके से ग्रेवी में बॉयल आ चुकी है और अब मैं इसमें थोड़ा सा नमक ऐड कर रही हूँ। नमक हम सिर्फ ग्रेवी के लिए ही ऐड करेंगे क्योंकि गट्टे में ऑलरेडी नमक डल चुकी है। अब हम इसमें गट्टों को डाल देंगे और इसे अच्छी तरीके से हम मिला देंगे। अब मैं इसमें थोड़ी सी गरम मसाला डाल रही हूँ और इसे मिला देंगे और थोड़ी सी कसूरी मेथी को हाथों से क्रश कर कर मैं इसमें ऐड कर रही हूँ, जिसमें, जिसके कारण इसमें एक अच्छी सी फ्लेवर आएगी। इसमें मैंने एक हरी मिर्च को बीच से स्लिट कर कर डाला है, ये ऑप्शनल है। और अब मैं इसका लीड लगाकर इसे थोड़ी देर पकने दूंगी। आप देख रहे होंगे कि अब ये इसकी जो ग्रेवी है वो थोड़ी सी ठीक हो गई है और गट्टों ने अच्छे तरीके से ग्रेवी को एब्जॉर्ब कर लिया है। अब हमारे Gatte ki Sabzi बिल्कुल रेडी है। आइए अब इसे सर्व कर लेते हैं। लग रही है ना बहुत टेस्टी देखने में। गट्टे बहुत ही सॉफ्ट और अच्छी बनी है। आप इसे चपाती, पूड़ी, रोटी किसी के साथ भी सर्व कर सकते हैं। ये सब्ज़ी खाने में बहुत ही टेस्टी होती है और हेल्दी भी है, तो आप इसे ज़रूर ट्राई करें। और अगर आपको हमारी रेसिपी पसंद आए तो आप इसे लाइक और शेयर ज़रूर करें। और अगर आप फर्स्ट टाइम हमारे चैनल को देख रहे हैं तो आप इसे सब्सक्राइब करना ना भूलें और कमेंट में लिखकर ज़रूर बताएं। Thank you, thank you for watching.